गंदी से गंदी स्टील की sink या कोई भी स्टील का सिस्टम हो, बहुत ज़्यादा गंदगी लग चुकी है, काला पड़ गया है, किसी ने गलती से हार्पिक यूज़ कर लिया है, जंग चढ़ गया है, देखिए इस तरह से चिपचिपे जैसे दाग हैं, सफ़ेद सफ़ेद जैसे, बहुत ज़्यादा गंदा घिनघिना हो गया है स्टील का sink है, कोई भी स्टील की चीज़ है, बाल्टी है। तो आज की वीडियो आप लोग एंड तक देखना है, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। आर एस किचन ज्ञान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके ऑल पर क्लिक कर लें, क्योंकि ऐसे ऐसे यूज़फुल टिप्स मैं इस चैनल पे लाता रहता हूँ। अभी कंडीशन देख रहे हैं स्टील की sink है, देखिए गलती से कभी भी काला पड़ जाए तो आसानी से आप क्लीन कर सकते हैं, पहले जैसा चमका सकते हैं। छोटा वीडियो है, लंबा नहीं है, कट नहीं करना है। वीडियो के एंड में बताऊंगा चींटियों को भगाने का तरीका, जैसे आसपास चींटियाँ आ जाती हैं sink में, किचन में, तो उनको कॉकरोच वगैरह है, झींगर वगैरह है, तो आसान तरीका बताऊंगा, एंड में बताऊंगा। वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना है। देखिए इस तरह से मैंने एक डेढ़ चम्मच बेकिंग सोडा इसके अंदर ले लिया था, हल्का घोल बनाया, इस तरह से इसके ऊपर डाल देना है, पाँच सात मिनट तक इसको पड़ा रहने देना है। अब देखिए मैंने यहाँ पे एक इनो लिया है, इनो को इस तरह से चारों तरफ फैला देंगे sink के ऊपर, या आप किसी भी चीज़ को, स्टील की चीज़ को साफ़ कर रहे हैं, ग्रिल है, चिमनी है, बाल्टी है, तो इस तरह से आप इनो और सोडा की मदद से बिल्कुल चकाचक कर सकते हैं। लाइफ में कभी भी काला नहीं पड़ेगा, कभी भी ख़राब स्टील नहीं होने वाला। देखिए बाथरूम में छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, जैसे टोंटी होती है, नल होता है, जाली होती है बाथरूम में, तो इस तरह से आप क्लीन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे जूना लिया है सादा सिंपल, जो कि हर कोई यूज करता है, खास करके ये हमारी माता बहनों के लिए टिप्स है जो घर में किचन में काम करती हैं। तो इस तरह से एक जूना ले लेना है। देखिए कभी भी ना आप लोहे का जूना नहीं लेना है, वरना स्टील पर स्क्रैच आ जाएगी। इस तरह से देखिए अभी जंग चढ़ा हुआ है, इस तरह से बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। ये जूना बेस्ट है, आप ये जूने को ला सकते हैं, किराना स्टोर पर मिल जाएगा और ये हर जगह आपको अवेलेबल हो जाएगा। खास करके अब यही ज़्यादा चल रहा है बर्तन साफ़ करने के लिए, जूना साबुन के साथ ही आता है। तो देखिए पाँच सात मिनट तक इस तरह से रगड़ते रहेंगे और चमक आती चली जाएगी। ये देखिए जो काला काला पन है, गंदगी है, आसानी से छूट रही है। इस तरह से आप स्टील को क्लीन कर सकते हैं, हमेशा के लिए चमकदार रख सकते हैं। कम से कम आप हफ्ते में एक बार इस चीज़ को यूज कर लेंगे, लाइफ में कभी भी स्टील ख़राब नहीं होने वाली है। हफ्ते में मात्र दस रुपये का खर्चा है। एक चम्मच सोडा जो खाने वाला होता है, दस बारह रुपये का खर्चा है बस। हफ्ते में एक बार आपको यूज करना है, बाकी के दिन आपको केवल पानी से ही आपको साफ़ करते रहना है। ये देख सकते हैं हमारा sink बिल्कुल चकाचक है। ये बहुत ज़्यादा पहले से काला था और देखिए 99% तक इसमें चमक आ चुकी है। तो देख सकते हैं क्लीन है। Thank you so much. Channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank.